हेलो फ्रेंड्स, मैं रचना अमरनाथ HappyLiterature चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ एक बहुत ही पॉपुलर प्ले Pygmalion, जिसे लिखा है George Bernard Shaw ने। फ्रेंड्स, ये मेरे चैनल का फर्स्ट एपिसोड है। आपसे रिक्वेस्ट है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें सो दैट आने वाले सारे एपिसोड के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपको आज का एपिसोड अच्छा लगे तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं George Bernard Shaw का Pygmalion. आप में से कोई लिटरेचर पर्सन होंगे जो इनके बारे में जानते होंगे, इनके बुक्स को पढ़े होंगे, पर जिन्हें नहीं पता मैं उन्हें बता दूं, ये अपने जनरेशन के एक लीडिंग ड्रामेटिस्ट थे, एक प्ले राइट थे जो ड्रामा लिखते थे। तो इन्हें अपने लिटरेरी वर्क के लिए नोबेल प्राइज, ऑस्कर, ये दोनों ही मिल चुका है। सो फ्रेंड्स, ये प्ले स्टार्ट करने से पहले मैं चाहती हूँ इस प्ले के टाइटल के बारे में कुछ बात किया जाए। ये जो प्ले है Pygmalion, एक गलेटिया और Pygmalion के Greek mythology का रीवर्किंग है, यानी कि इस Greek mythology से इंस्पायर्ड है। तो क्या होता है इस Greek mythology में, एक Pygmalion नाम का किंग जो कि Cyprus का किंग होता है और एक sculptor भी है, यानी कि एक मूर्तिकारक भी है, वो एक स्टैचू के प्यार में पड़ जाता है, एक लड़की के स्टैचू के प्यार में पड़ जाता है और ये स्टैचू इसने खुद बनाई होती है। अब ये रोज भगवान से प्रे करने लगता है कि इस स्टैचू में जान आ जाए। अब भगवान इसकी कंडीशन देख के इसके रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लेते हैं और इस लड़की के स्टैचू में जान डाल देते हैं। अब ये एक्चुअल वुमेन में कन्वर्ट हो जाती है जिसका नाम होता है गलेटिया। उसके बाद Pygmalion और गलेटिया शादी कर लेते हैं, अपनी पूरी लाइफ एक साथ स्पेंड करते हैं खुशी-खुशी। तो ये थी इस मिथोलॉजी की स्टोरी। तो हम देखेंगे फ्रेंड्स कि शॉ के Pygmalion की कहानी भी इससे रिलेटेड है या फिर इससे अलग है। प्ले की शुरुआत होती है लंदन के कॉन्वेंट गार्डन से। रात का समय है और बहुत जोरदार बारिश हो रही है। लोग यहाँ वहां भीगने से बचने के लिए भागते नजर आ रहे हैं। भीगने से बचने के लिए लोग एक शेल्टर ढूंढ रहे हैं। तो कई सारे लोग एक चर्च के पोर्टिको के अंदर आकर रुकते हैं। चर्च का पोर्टिको यानी कि चर्च का बरामदा होता है, वहां पे कई लोग आकर रुकते हैं। अब ये सारे लोग जो हैं अलग-अलग सोशल क्लासेस से बिलोंग करते हैं। कोई अपर क्लास का है, कोई मिडिल क्लास का, कोई लोअर क्लास का। और अगर जनरली देखा जाए तो ये लोग कभी एक दूसरे से इंटरेक्ट नहीं करते और आज एक साथ खड़े हैं। ये सारी भीड़ में एक वेल्दी लेडी आइंसफोर्ड हिल और उनकी बेटी क्लेरा भी शामिल है। अब ये दोनों लेडी बहुत ही परेशान दिखाई दे रही है और इम्पेशेंटली फ्रेडी का वेट कर रही है। फ्रेडी आइंसफोर्ड का बेटा है और क्लेरा का भाई, जो कि इन दोनों के लिए टैक्सी लेने गया है इस बारिश में। इन दोनों को परेशान देखकर एक आदमी बोलता है कि मैडम, आपको अपने बेटे को भेजना नहीं चाहिए था, ऐसी बारिश में यहाँ पे कोई टैक्सी मिलने वाला नहीं है। पर ये दोनों लेडी उस आदमी को इग्नोर कर देती है कि ये छोटे लोग जबरदस्ती आकर बात करते हैं। फिर थोड़ी देर में पूरी तरीके से भीगा हुआ फ्रेडी वापस आता है और दोनों जन से कहता है, मैंने चारों तरफ देख लिया, हर जगह देख लिया, पर कहीं कोई टैक्सी नजर नहीं आई, इसलिए मैं वापस आ गया। अब ये दोनों लेडी इतनी इनसेंसिटिव है, ये नहीं देख रही है कि बेचारा इतना भीग गया है, ऐसी बारिश है, टैक्सी नहीं मिल रही है तो जाने दूं। लेकिन अब ये दोनों उनसे लड़ने लग गई, बोली कि तुमने ठीक से देखा ही नहीं है, वापस जाओ और टैक्सी लेकर आओ। और अब ये फ्रेडी जो है प्रोटेस्ट करने लगा कि मैं नहीं जाऊंगा। फिर सोचा कि इन दोनों से बहस करने से अच्छा ये है कि मैं टैक्सी लेने चला जाता हूं, भले भीगूंगा तो क्या। फिर फ्रेडी वहां से दौड़ते हुए वापस टैक्सी ढूंढने जाता है तो बीच रास्ते में एक फ्लावर गर्ल से टकरा जाता है, एक फूल बेचने वाली लड़की से टकरा जाता है और उसके सारे फूल गिर जाते हैं और वो लड़की गुस्से में चिल्लाती है फ्रेडी। और यहाँ पे फ्रेडी उसे नहीं सुनता और आगे निकल जाता है। और अब ये लड़की, ये फ्लावर गर्ल उसी पोर्टिको में आकर खड़ी होती है। तब फ्रेडी की माँ उसे घूरती रहती है और बहुत ही एटीट्यूड में बोलती है, तुम्हें मेरे बेटे का नाम कैसे पता? तो इस पे ये लड़की कहती है, अगर आप जानना चाहती हैं तो मैं जरूर बताऊंगी, लेकिन इसके लिए मुझे कुछ पैसे देने पड़ेंगे। तो ये लेडी मान जाती है और उसे कुछ पैसे देती है। तब ये फ्लावर गर्ल उसे बताती है, मैं किसी भी रैंडम लड़के को जिसका नाम मुझे नहीं पता, मैं उसे फ्रेडी ही बुलाती हूँ। अब ये सुनकर क्लेरा को बहुत गुस्सा आता है कि उसकी माँ बिना मतलब पैसे वेस्ट करती रहती है। तो फ्रेंड्स, ये सब हो ही रहा था कि एक और एल्डरली जेंटलमैन बारिश से बचने के लिए उसी पोर्टिको में आकर रुकते हैं। फिर ये फ्लावर गर्ल उसे देखती है और उसके पास जाती है, उसे रिक्वेस्ट करती है कि सर प्लीज मुझसे कुछ फ्लावर्स खरीद लो। तो ये कहते हैं कि लड़की मेरे पास इस वक्त कोई चेंज नहीं है, पर उसी वक्त वो अपने पॉकेट को चेक करने लगते हैं, उसमें कुछ कॉइन्स मिलते हैं और वो लड़की को दे देते हैं। और अब ये फ्लावर गर्ल उस कॉइन को पाकर बहुत खुश हो जाती है। तब उसमें से एक आदमी उस फ्लावर गर्ल को कहता है, तुमने जिससे पैसे लिए हैं उसे जाके फ्लावर्स दे दो, क्योंकि कॉर्नर में एक आदमी बैठा है जो कब से कुछ नोट कर रहा है अपनी डायरी में, और मुझे ये डाउट है कि ये कोई पुलिस का इन्फॉर्मेंट हो सकता है, कोई पुलिस का खबरी हो सकता है। अब ये लड़की और वो आदमी दोनों कुछ बातें करने लग जाते हैं उस नोट टेकर को देखकर। अब नोट टेकर को डाउट होता है ये यहाँ पे क्या चल रहा है, तो वो वहां से आता है और इनको पूछता है कि क्या बात है, आप लोग क्या बातें कर रहे हो। फिर इस पे ये आदमी बोलता है कि सर ये लड़की डरी हुई है, इसे लगता है कि आप पुलिस के इन्फॉर्मेंट हैं और मैं भी ये जानना चाहता हूँ कि आप है कौन, आप वहां पे बैठे हुए एक्चुअली में लिख क्या रहे हैं। तब ये आदमी बोलता है, ये जो नोट टेकर है वो बोलता है ये सब छोड़ो, पहले मुझे ये बताओ सेल्सी में क्या हालत है, क्या चल रहा है वहां पे। अब ये आदमी एकदम शॉक्ड कि इसे कैसे पता कि मैं सेल्सी का रहने वाला हूं। अब बाकी लोग भी क्यूरियस हो गए कि ये आदमी ने कैसे बता दिया कि ये सेल्सी का है। तो फिर ऐसे धीरे धीरे करके ये सभी लोगों को बताने लग गया, सबसे इंटरेक्ट करने लग गया और सबको ये बताने लग गया कि कौन कहाँ से बिलोंग करता है और सभी लोग बहुत ही ज्यादा सरप्राइज हो जाते हैं। सबको लगने लगता है कि ये कोई चमत्कार से कम नहीं है। फिर फ्रेंड्स थोड़ी देर के बाद बारिश रुक जाती है और सब अपनी अपने जगह पर चले जाते हैं। फिर फ्रेंड्स जो वो एल्डरली जेंटलमैन होता है वो बहुत ही क्यूरियोसिटी के साथ इस नोट टेकर के पास आता है और पूछता है, सर आप कैसे बता लेते हैं कि कौन कहाँ से बिलोंग करता है, कौन कहाँ रहने वाला है। और ये नोट टेकर उसे आंसर देते हुए कहता है उनके एक्सेंट से, इसे फोनेटिक्स कहते हैं, उनके फोनेटिक्स से मैं जान जाता हूं कि कौन कहाँ से बिलोंग करता है, किस देश का रहने वाला है, किस जगह का रहने वाला है। फ्रेंड्स अब ये जो फ्लावर गर्ल है अचानक से रिएक्ट करती है उस नोट टेकर के सामने, अच्छा तो ये बात है, तुम इस तरीके से लोगों को बताते हो कि वो कहाँ का रहने वाला है। और अब ये नोट टेकर पीछे मुड़ के बोलता है, हाँ अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें भी बता सकता हूँ कि तुम कहाँ की रहने वाली हो। और अब फिर ये लड़की बहुत ही एटीट्यूड में बोलती है, no thanks, please mind your own business. और अब इस पर इसे गुस्सा आ जाता है नोट टेकर को और बोलता है, तुम जिस डिस्गस्टिंग वे में बात करती हो ना, ये शायद कहीं की लैंग्वेज नहीं है। फिर वो एल्डरली जेंटलमैन और ये नोट टेकर अपने कन्वर्सेशन को कंटिन्यू करते हैं, जहां पे जेंटलमैन अपने आप को इंट्रोड्यूस कराता है। वो कहता है कि मैं कर्नल पिकरिंग हूं और मैं इंडिया से आया हूं, मैं इंडिया में कुछ दिन डायलेक्ट्स की, इंडियन डायलेक्ट्स की स्टडी करने गया था। और ये आदमी, ये जो नोट टेकर है, वो अपने आप को इंट्रोड्यूस करता है, मैं हेनरी हिगिंस हूं और मैं फोनेटिक्स पढ़ाता हूं, मैं फोनेटिक्स का प्रोफेसर हूं। अब फ्रेंड्स, अब इन दोनों के जो फील्ड हैं एक हैं, ये दोनों ही लिंग्विस्टिक पर काम करते हैं, तो इनका फील्ड ऑफ इंटरेस्ट एक है, तो इनकी दोस्ती इसी तरीके से हो गई। और अब ये दोनों एक डिनर प्लान करते हैं, उसी रात में कहीं होटल में ये लोग जाकर खाना खाते हैं।
थोड़ी देर बाद फ्रेडी टैक्सी लेकर आता है, जहां पर अब कोई नहीं है, सिर्फ एक फ्लावर गर्ल रह गई है और वहां कोई नहीं है। फ्रेडी टैक्सी लेकर आता है, अपनी माँ बहन को ढूंढने लगता है। तब वो बताती है कि वो चले गए हैं और एकदम कंफ्यूज होके वो खड़ा है और उसे धक्का देकर ये फ्लावर गर्ल उस टैक्सी में बैठकर चली जाती है और यहाँ पे फ्रेडी अकेला खड़ा रह जाता है। फिर फ्रेंड्स नेक्स्ट मॉर्निंग क्या होता है, अगली सुबह क्या होता है, अब ये कर्नल पिकरिंग और हिगिंस दोनों तो फ्रेंड बन चुके हैं। तो कर्नल पिकरिंग हिगिंस के लैब में जाता है जो कि बहुत ही बड़ा होता है। वहां पे बहुत सारे टूल्स, बहुत सारे डिवाइसेस होते हैं जिसमें रिकॉर्डिंग सिस्टम होता है, ह्यूमन वोकल सिस्टम के डायग्राम्स हैं और कुछ और भी बहुत सारे डिवाइसेस हैं और इन सारे डिवाइसेस को हिगिंस जो है पिकरिंग को दिखा रहा होता है। और उसी वक्त हिगिंस की हाउसकीपर मिसेस पियर्स आती है और अनाउंस करती है कि बाहर एक लड़की आई है, एक यंग लड़की आई है जो हिगिंस से मिलना चाह रही है। तो हिगिंस पूछता है क्या तुम उसे पहचानती हो, कैसे, किस तरीके से वो बात कर रही है? तो वो बोली कि मैं उसे नहीं पहचानती और बहुत ही टेरिबल वे में वो बात कर रही है। ये सुनकर हिगिंस का इंटरेस्ट थोड़ा बढ़ता है और वो कर्नल पिकरिंग को कहते हैं कि चलिए देखते हैं आखिर ये लड़की है कौन, चलो इसके भी एक्सेंट को हम स्टडी करते हैं। जब हिगिंस बाहर आता है और उस लड़की को देखता है तो वो तुरंत पहचान जाता है और उसे बोलता है, अरे तुम वही लड़की हो ना, वही फ्लावर गर्ल हो जो कल रात में मिली थी। तो इस पर लड़की रिप्लाई करती है हाँ। अब हिगिंस उसकी कोई बात बिना सुने इतना फ्रस्ट्रेट होके उसको बोलने लगता है कि तुम अब यहाँ से जाओ, तुम मेरे किसी काम की नहीं हो क्योंकि तुम्हारा एक्सेंट तो मैंने ऑलरेडी रिकॉर्ड कर लिया है। अब यहाँ पे वो उसकी कोई बात नहीं सुन रहा है, उसे नहीं पूछ रहा है कि तुम किस लिए आई हो, ये सब कुछ नहीं। फिर इस पर लड़की बोलती है आपको मुझसे काम नहीं है लेकिन मुझे आपसे काम है, क्या आप मुझे एक नोबल लेडी की तरह बोलना सिखा सकते हैं? ये इसलिए मैं चाहती हूँ कि ताकि मैं किसी फ्लावर शॉप में काम कर सकूं। ये ट्रेनिंग मैं फ्री में नहीं लूंगी, इसके लिए मैं आपको फीस भी पे करूंगी। अब ये सुनकर हिगिंस और भी गुस्सा हो जाता है और कर्नल पिकरिंग को बोलने लगता है, सुने आप, अब ये लड़की मुझे फीस देगी। और ये बोलते ही वो जोर जोर से हंसने लगा और उसको हंसता देख ये लड़की बहुत ही निराश हो गई, बहुत ज्यादा रोने लग गई और बोली कि मैं तो आपसे अच्छे से बात कर रही हूँ और आप मेरा इंसल्ट पे इंसल्ट किए जा रहे हैं। अगर मैं आपसे कुछ सीखना चाह रही हूँ तो मैं उसका फीस देने के लिए रेडी हूँ, कोई फ्री में नहीं सीखने जा रही हूँ जो आप मेरा इंसल्ट कर रहे हो। अब हिगिंस उसको परेशान करने के लिए बहुत बड़ी फीस डिमांड करता है। अब वो फीस सुन के वापस से रोने लगती है। फिर हिगिंस उसको एक रुमाल देता है, बोलता है कि इससे अपने आंसू को पोछो, ना कि स्लीव से। स्लीव से पोछना कहीं का भी मैनर्स नहीं है।
फिर लड़की को रोता देख कर्नल पिकरिंग को दया आ गई और वो हिगिंस के पास आता है और उसे बोलता है कि तुम इसे ट्रेन करो, इसे एक नोबल लेडी की तरह बनाओ और इसमें जो भी खर्च होंगे, जो भी पैसे लगेंगे, वो मैं तुम्हें दूंगा। फिर पिकरिंग उस लड़की को अंदर बैठने के लिए कहते हैं और अब हिगिंस से बोलते हैं कि चलिए एक, एक शर्त लगाते हैं, आने वाले कुछ महीनों में एक एम्बेसडर पार्टी है, तुम इस लड़की को ऐसे तैयार करो, ऐसे ट्रेन करो कि ये किसी नोबल लेडी से कम ना लगे और कोई इसे पहचान ना सके। अब हिगिंस इस शर्त को एज अ चैलेंज लेता है, एज अ चैलेंज एक्सेप्ट करता है और पिकरिंग को बोलता है कि कुछ ही महीनों में मैं इसे डचेस की तरह बना दूंगा। डचेस मैंने एक क्वीन की तरह बना दूंगा, इतनी सोफिस्टिकेटेड लेडी बना दूंगा कि कोई इसे पहचान ही नहीं पाएगा कि ये वही फ्लावर गर्ल है। अब हिगिंस अपनी हाउसकीपर को बुलाता है, मिसेस पियर्स को बुलाता है और उसे कहता है कि इस लड़की को ले जाओ, इसे बहुत अच्छे से रगड़ रगड़ के नहलाना, इसके गंदे कपड़े चेंज करो, इसे कुछ अच्छा नया कपड़ा दो। ये सुनकर ये लड़की को अच्छा नहीं लगा कि ये मेरे कपड़े को गंदा बोल रहा है, मुझे गंदा बोल रहा है। तो वो उससे आर्ग्यूमेंट करने लगी, बोली कि मुझे नहीं कुछ सीखना, मैं जा रही हूँ। तो फिर हिगिंस जोर से बोलता है कि ठीक है, तुम चली जाओ अपनी फैमिली के पास। तो इस पर ये लड़की बोलती है मेरी कोई फैमिली नहीं है। अब हिगिंस के मन में बहुत सारे प्लान बनने लगे कि इसकी कोई फैमिली नहीं है, तो इसे मैं अपना एक एक्सपेरिमेंटल टूल की तरह इसे यूज कर सकता हूं। तो उसे रोकने के लिए हिगिंस उसे कुछ चॉकलेट ऑफर करता है और वो चॉकलेट देखकर वो बहुत खुश हो जाती है और उसे कुछ चॉकलेट्स देता है और कहता है अगर तुम यहाँ पे रुकोगी तो तुम्हें ऐसे ही मैं रोज चॉकलेट दिया करूंगा। इस पे ये लड़की रेडी हो जाती है और ऊपर चली जाती है उसके हाउसकीपर के साथ। तो फ्रेंड्स, अभी मैं इस लड़की का इंट्रोडक्शन दे देती हूँ। इस लड़की का नाम है एलाइजा डूलिटल। ये इस प्ले के प्रोटैगनिस्ट है, यानी कि मेन कैरेक्टर, हीरोइन आप बोल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, एलाइजा रेडी होने चली जाती है। अब मिस्टर पिकरिंग और हिगिंस दोनों बैठकर कुछ बातें करते हैं। तो इस पर पिकरिंग बोलता है कि तुम एलाइजा को बहुत ही गंदे तरीके से ट्रीट कर रहे हो, बहुत ही रूड तरीके से ट्रीट कर रहे हो, आफ्टर ऑल उसकी भी कोई फीलिंग्स है, उसे थोड़ा अच्छे से बात करो, प्यार से बात करो। तो फिर इस पे हिगिंस बोलता है मुझे उसके फीलिंग्स से कुछ लेना देना नहीं है, वो मेरे लिए एक सिर्फ टूल है जिस पे मैं एक्सपेरिमेंट करने वाला हूं, इसके अलावा और कुछ नहीं है।
फिर थोड़ी देर बाद मिसेस पियर्स जो कि हाउसकीपर है वो फिर आती है और हिगिंस को कहती है कि दरवाजे पे कोई आया है और वो एलाइजा का फादर अपने आप को बता रहा है। फिर हिगिंस मिसेस पियर्स को बोलता है कि उस आदमी को अंदर ले आओ। फिर जब वो आदमी अंदर आता है, जोर जोर से चिल्लाने लगता है, एलाइजा एलाइजा मेरी बेटी कहाँ है? ये दोनों पिकरिंग और हिगिंस उसको शांत करवाते हैं, बिठाते हैं, बोलते हैं कि पहले ये बताओ तुम हो कौन, तुम्हारा नाम क्या है? फिर वो अपना नाम बताता है, मैं एल्फ्रेड डूलिटिल हूँ और मेरी बेटी दो महीने से गायब है, मुझे एक टैक्सी वाले ने बताया कि वो यहाँ पे है। और जोर जोर से चिल्लाने लगता है उसका नाम ले लेके। फिर हिगिंस बोलता है अपने हाउसकीपर को कि वो जाकर एलाइजा को ले आए और उसे बोले कि उसका फादर आए हैं उसको ले जाने के लिए। फिर ये एल्फ्रेड हिगिंस को रोकता है और बोलता है, भाई मैंने कब कहा कि मैं उसे ले जाने आया हूं, मैं तो सिर्फ उसके बदले कुछ पैसे लेने आया हूं, तुम मुझे कुछ पैसे दे दो और उसे यहीं रखो अपने पास। तो फिर ये सुनकर हिगिंस उसको पांच पाउंड दे देता है और सोचता है कि अब ये फ्री है, अब मैं इसके ऊपर कोई भी एक्सपेरिमेंट कर सकता हूं। फिर जब जब एल्फ्रेड जाने लगता है तो उसे बोलता है कि तुम कभी भी अपनी बेटी से मिलने यहाँ पर आ सकते हो, कोई रोक टोक नहीं है। फिर जब एल्फ्रेड जाने लगता है तो रास्ते में वो एलाइजा से टकरा जाता है और वो एकदम चेंज्ड वुमेन जैसे आती है जिसे खुद उसके फादर उसको पहचान नहीं पाते। वो एल्फ्रेड उसे सॉरी मैम बोल के आगे निकल जाता है। फिर एलाइजा हिगिंस को कहती है कि तुम मेरे फादर पे बिल्कुल ट्रस्ट मत करना, वो बहुत ही बड़े शराबी हैं और शराब के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं। तो इस पर हिगिंस बोलता है कि तुम इस चीज का टेंशन मत लो, मैं उन्हें हैंडल कर सकता हूं। तो फ्रेंड्स, अब इस प्ले में हिगिंस की माँ की एंट्री होने वाली है, उनकी मदर की एंट्री होने वाली है। हिगिंस की माँ हिगिंस के साथ नहीं रहती है, उन दूर रहती है, दूसरे घर में रहती है। अब हिगिंस और पिकरिंग उनके घर जाते हैं तो यहाँ पे जो माँ है अपने बेटे को देख के शॉक्ड हो जाती है। जनरली माँ जो होती है बहुत खुश होती है, बट वो शॉक्ड होती है और उससे बोलने लगती है कि तुम यहाँ पर क्यों आए हो, क्योंकि मेरे यहाँ कुछ फ्रेंड्स आने वाले हैं, कुछ गेस्ट आने वाले हैं और तुम उनके सामने रहोगे तो जरूर कोई रूड बात करोगे और उनका इंसल्ट होगा। तो फ्रेंड्स, अब तक के प्ले को सुनकर आप भी जान गए होंगे कि ये हिगिंस सच में बहुत ही रूड पर्सन है।
फिर वो अपनी माँ को बताता है कि मम्मी एक लड़की मिली है। अब बस इतना ही सुन लिया उसकी माँ ने, बहुत खुश हो गई। तो क्या तुम मुझसे शादी करने वाले हो, ये ऐसा उसने कहा। फिर हिगिंस बोलता है नहीं, वो सिर्फ एक टेस्ट के लिए है, एक एक्सपेरिमेंट के लिए है। तो आपके जो भी गेस्ट आ रहे हैं उनको आने दो, उन्हें बिठाओ, और मैं चाहता हूं कि ये लड़की को आप उनके सामने बिठाओ और आप उन्हें ऑब्जर्व करो कि क्या वो लड़की एक नोबल लेडी की तरह बात कर पा रही है। तो फ्रेंड्स, उस शाम उनके गेस्ट आते हैं। वो वही तीन लोग रहते हैं जो चर्च के पोर्टिको में रुके रहते हैं, आइंसफोर्ड, क्लेरा और फ्रेडी। फिर पिकरिंग और हिगिंस एलाइजा को उनके घर लाते हैं, उनकी माँ के घर लाते हैं, और हिगिंस फिर अपनी माँ से कहते हैं कि एलाइजा को ले जाओ, उनके साथ बिठाओ। फिर एलाइजा उनके सामने बैठती है, बहुत ही पोलाइटली वो बात करना शुरू करती है। फिर अभी जस्ट उनकी ट्रेनिंग शुरू हुई थी, वो कंप्लीटली ट्रेंड नहीं थी, तो नोबल लेडी की एक्टिंग करते करते वो कुछ फनी सा बोल गई और फिर इस पे फ्रेडी बहुत जोर जोर से हंसने लगा। अब एलिजा यहाँ पे नर्वस होती है और फ्रेडी से पूछती है क्या मैं कुछ ऐसा बोल गई जो मुझे नहीं बोलना चाहिए था। तो अब यहाँ पे उसे स्टॉप करते हुए हिगिंस आता है और बोलता है एलाइजा अब हमारे जाने का टाइम हो गया है, तो चलो यहाँ से चलते हैं। अब फ्रेडी जो है वो एलाइजा से काफी इम्प्रेस्ड हो चुका था, तो अब उसे बोलता है, उसकी माँ से बोलता है, हिगिंस की माँ से बोलता है कि मैं एलाइजा से दोबारा मिलना चाहता हूँ। अब मिसेस हिगिंस के गेस्ट चले जाते हैं और गेस्ट के जाने के बाद मिसेस हिगिंस अपने बेटे से और मिस्टर पिकरिंग से पूछती है, आप लोग जब एलाइजा को ट्रेन कर दोगे, एक नोबल लेडी बना दोगे, उसे बोलने का ढंग सिखा दोगे, तो उसके बाद एलाइजा का क्या होगा, उसका क्या फ्यूचर है, तो क्या फिर से वो फूल बेचना शुरू कर देगी? ये बहुत ही वो गुस्से में उनसे पूछ रही थी, लेकिन उसका जवाब ना देते हुए दोनों जन मुस्कुराते हुए वहां से चल दिए, क्योंकि उनको पता था, उन्होंने सोच रखा था कि एक बार एलाइजा ट्रेन तो हो जाए फिर उसे कोई भी एक छोटा मोटा जॉब दिला देंगे। लेकिन मिसेस हिगिंस बहुत ही टेंस थी उसे लेके और उन दोनों के एटीट्यूड को देखते हुए बोली, ओ मैन मैन, यानी कि ये आदमी जो है हमेशा आदमी रहेंगे, इनको औरत की फीलिंग्स का कभी कोई परवाह नहीं होगा। ऐसा उनकी सोच थी, मिसेस हिगिंस की सोच थी। अब मिसेस हिगिंस के घर से आने के बाद काफी रात हो चुका था तो मिस्टर पिकरिंग बहुत ही थक गए थे, वो जाकर सोए, हिगिंस जाके सोए। और एलाइजा आज के जो बिहेवियर था उसका, मतलब वो कहीं ना कहीं अपने आप से सेटिस्फाइड नहीं थी, तो इस बात को वो सोचने लग गई और फिर अपने ट्रेन को और भी ज्यादा वो सीरियसली लेने लग गई। फिर कुछ आने वाले महीनों में उसने कई सारे पार्टी अटेंड किए, ambassador party, opera party, dinner party, और इन सारे पार्टियों में उसने बहुत ही अच्छे नोबल लेडी की तरह बिहेव किया और इसी के साथ हिगिंस अपनी शर्त जीत गया। फिर मिस्टर पिकरिंग एलाइजा की तारीफ करते हैं, उसे अप्रिशिएट करते हुए कहते हैं कि तुमने बहुत ही कम टाइम में बहुत सारी चीजें सीखा और उस, उसे बहुत ही अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट किया। फिर एलाइजा उसको थैंक्स बोल के वहां से चली जाती है। और अब मिस्टर हिगिंस और मिस्टर पिकरिंग दोनों एक साथ बैठकर सेलिब्रेट करते हैं। तो यहाँ पे हिगिंस कहता है कि आज जो है मेरा एक्सपेरिमेंट पूरा हुआ और इसी के साथ मैंने शर्त जीत लिया कि एलाइजा को एक नोबल लेडी में कन्वर्ट कर दिया। फिर फ्रेंड्स थोड़ी देर बाद पिकरिंग वहां से चला जाता है और पता नहीं क्यों एलाइजा का मूड ऑफ रहता है, वो चुपचाप एक जगह बैठी होती है और हिगिंस उसे पूछता भी है कि क्या बात है, तुम इतनी अपसेट क्यों हो, वो उसे कुछ आंसर नहीं देती है। और फिर हिगिंस जो है अपना एक स्लीपर ढूंढने लगता है, यहाँ वहां ढूंढ रहा है, एलाइजा को पूछ रहा है क्या तुमने मेरा स्लीपर देखा। और इतनी ही देर में एलाइजा जो है स्लीपर उठा के जोर से हिगिंस के मुंह पर मारती है और हिगिंस इससे गुस्सा होकर जोर से उसे चिल्लाकर बोलता है कि ये क्या बदतमीजी है। तब एलाइजा बोलने लगती है कि तुमने ये सब जो भी किया एक शर्त जीतने के लिए, मैं कोई ऑब्जेक्ट नहीं हूं, मैं भी एक ह्यूमन हूं। तो बोलता है इस, इससे तुम्हें क्या, तुम्हें जो चाहिए था वो तो मिल गया, मैं शर्त लगाऊं या कुछ भी करूं, तुम्हारे साथ मैंने कुछ गलत तो नहीं किया। तुम यही चाहती थी कि तुम्हें एक नोबल लेडी की तरह मैं बना दूं, वो मैंने बना दिया, अब इसके पीछे कोई शर्त हो या ना हो उससे तुम्हें क्या करना, तुम इतना ओवर रिएक्ट क्यों कर रही हो। इस पे एलिजा उसे बोलती है तुम बहुत ही बुरे आदमी हो, बहुत ही ज्यादा सेल्फिश हो, तुम्हें बस अपने इंटरेस्ट की परवाह है और किसी की नहीं। तुमने मुझे उस गटर से निकाल कर ऐसा बनाया, लेकिन मैं अब कहीं की नहीं हूं, मैं इस पर्सनालिटी के साथ कुछ नहीं कर सकती। इतना बोलकर एलाइजा हिगिंस को बिल्ली की तरह नोचने लगती है, उसके बाल खींचने लगती है, उसके शर्ट फाड़ देती है। फिर हिगिंस उसको अपने से अलग करते हुए कहता है कि तुम्हें अगर इतना बुरा लग रहा है तो मैं अपनी माँ से कहूंगा, वो तुम्हारे लिए एक अच्छा सा लड़का ढूंढ देगी, तुम उसके साथ शादी करके सेटल हो जाना। अब ये बात सुनकर एलाइजा और दुखी हो जाती है और उसे कहती है कि मैं कोई प्रोस्टिट्यूट नहीं हूं कि तुम मुझे किसी के भी साथ बांध दोगे।
अब हिगिंस यहाँ पे कंफ्यूज है कि ऐसा उसने क्या कर दिया है। वो अपने मन में सोच रहा है कि मैंने इसके साथ ऐसा क्या कर दिया है जो इतना ये ओवर रिएक्ट कर रही है। फिर उसे कहता है कि तुम कभी भी किसी भी चीज का एहसान नहीं मान सकती। ये बोलकर वो गुस्से में वहां से चला जाता है और एलाइजा अब भी वहीं खड़ी होकर रो रही होती है। फिर अगले दिन सुबह हिगिंस की माँ अपने ड्राइंग रूम में बैठी हुई होती है। तभी वहां पर पिकरिंग और हिगिंस आते हैं और बोलने लगते हैं, पुलिस बुलाओ, पुलिस बुलाओ। तब इस पर हिगिंस की माँ पूछती है कि ऐसा क्या हो गया, तो हिगिंस बताता है एलिजा भाग गई है। फिर हिगिंस माँ कहती है तो क्या हो गया, वो तुम्हारी कोई प्रॉपर्टी तो थी नहीं, अगर वो कहीं चली गई है तो चली गई है, तुम्हें उससे क्या। अब इतने में एलाइजा का फादर भी आ जाता है और हिगिंस पे चिल्लाने लगता है। अब फ्रेंड्स, ये इसलिए नहीं चिल्लाता है क्योंकि इसे पता है कि एलाइजा मिसिंग है, बल्कि इसका कुछ और ही केस है। कुछ दिनों पहले हिगिंस ने किसी इंग्लैंड के एक बड़े आदमी के सामने ये कह दिया था कि अल्फ्रेड डूलिटिल बहुत ही मॉरलिस्ट पर्सन है, और अब ये सुनकर ये इम्प्रेस्ड होके उस आदमी ने अपनी कुछ प्रॉपर्टी अल्फ्रेड डूलिटिल के नाम कर दी और उस कुछ प्रॉपर्टी से डूलिटिल बहुत ही रिच हो गया। और अब ये बहुत परेशान है क्योंकि जब ये गरीब था तो बहुत फ्री था, कहीं भी आ जा सकता था, इसे कोई टेंशन नहीं था, लेकिन अमीर बनने के बाद इसके टेंशन बढ़ गए हैं। तो इस बात का फ्रस्ट्रेशन वो हिगिंस पर निकाल रहा है। लेकिन हिगिंस उसकी बातों पर ध्यान नहीं देता क्योंकि उसे अभी भी एलाइजा का टेंशन है कि वो कहाँ पर है। फिर उसकी माँ बोलती है कि एलाइजा मेरे पास है, और वो शौक होके पूछता है क्या तुम्हारे पास? तो बोलती है हाँ वो ऊपर है, और मैंने तुम्हें इसलिए नहीं बताया क्योंकि मुझे सब पता चल गया तुमने कल रात उसे कितना टॉर्चर किया था। फिर हिगिंस और पिकरिंग मिसेस हिगिंस से कहते हैं कि नहीं, हमने ऐसा कुछ नहीं किया, हम तो उसके साथ बहुत ही अच्छे से बिहेव कर रहे थे। मिसेस हिगिंस इस पे कहती है कि वो बेचारे तुम लोगों से अटैच होके तुमने जैसा कहा उसने वैसा किया, लेकिन हेनरी तुम उसके साथ बहुत ही ज्यादा रूड थे। इसके बाद मिसेस हिगिंस एलाइजा को नीचे बुलाती है और एलाइजा जब नीचे आती है तो मिस्टर हिगिंस को इग्नोर करके पिकरिंग के पास जाती है और उन्हें thanks कहती है, और उसका रीजन ये देती है कि इस पूरी ट्रेनिंग के दौरान मिस्टर पिकरिंग जो थे वो एलाइजा को बहुत सपोर्ट किए, बहुत अप्रिशिएट किए और बहुत अच्छे से उनके साथ बिहेव किए। फिर पिकरिंग एलाइजा से कहता है चलो कोई बात नहीं, अब हिगिंस को भी माफ कर दो और वापस चलो हिगिंस के घर। लेकिन एलाइजा वापस नहीं जाना चाहती, वो हिगिंस के बिहेवियर को और टॉलरेट नहीं कर सकती। अब इसके बाद यहाँ पर एक और न्यूज मिलता है कि एलाइजा के जो फादर हैं अल्फ्रेड डूलिटिल, वो शादी करने वाले हैं और वो अपनी बेटी को ले जाने आए थे। अब इस पर हिगिंस की माँ बोलती है कि मैं भी इस शादी में आऊंगी।
और इसके बाद शादी में जाने के लिए सब प्रिपरेशन करने लगते हैं और वहां से चले जाते हैं। और अब इस टाइम पे सिर्फ मिस्टर हिगिंस और एलाइजा दोनों ही अकेले रहते हैं। अब हिगिंस जो है एलाइजा से कहता है, वापस आ जाओ प्लीज, मैं तुम्हें बहुत ही ज्यादा मिस कर रहा हूँ। मुझे नहीं पता तुम्हें मेरी किस बात से प्रॉब्लम है, लेकिन जो अगर नेचर से प्रॉब्लम है तो ये जो मेरा नेचर है वो सबके लिए ऐसा ही है, कोई बड़ा छोटा, अपर क्लास लोअर क्लास, कुछ फर्क नहीं है। मैं सबके साथ ऐसा ही हूँ, मैं सबके साथ रूड हूँ और मैं किसी के लिए चेंज नहीं हो सकता। इसलिए मैं तुमसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, तुम मेरे साथ वापस चलो, मैं तुम्हें बहुत मिस करूंगा अगर तुम यहाँ से चली गई। तुम्हारी एक आदत सी हो गई है मुझे। फिर इस पे एलाइजा हिगिंस को बताती है कि फ्रेडी जो है वो भी उसको सीक्रेटली लव लेटर्स भेजता है। तो अब ये सुनकर हिगिंस बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाता है, बोलता है कि तुम मेरे एक्सपेरिमेंट का एक मास्टरपीस हो और मैं नहीं चाहता कि तुम उस बेवकूफ के साथ रह के और खराब हो जाओ। अगर तुम उसके साथ रह सकती हो तो मेरे साथ रहने में तुम्हें क्या प्रॉब्लम है। तो इस पे एलाइजा कहती है मुझे और कुछ चाहिए नहीं, मुझे सिर्फ चाहिए तुम्हारा काइंडनेस। तो बोल, वो इस पे हिगिंस बोलता है कि मैं किसी के लिए चेंज नहीं हो सकता हूँ और अगर तुम्हें मेरे साथ रहना है तो तुम्हें मुझे एज इट इज ही एक्सेप्ट करना होगा। तो इस पर एलिजा कहती है कि मुझे किसी के साथ रहने की कोई जरूरत नहीं है, मैं अकेले भी रह सकती हूँ। तो हिगिंस कहता है तो क्या तुम फिर से वही फ्लावर गर्ल बनने वाली हो, फिर से वही फूल बेचने वाली हो? तो इस पे एलाइजा कहती है कि अब मैं फूल नहीं बेचूंगी बल्कि फोनेटिक्स के क्लासेस लूंगी, मैं फोनेटिक्स पढ़ाऊंगी। एलाइजा के इस कॉन्फिडेंस, इस स्ट्रेंथ को देख के हिगिंस मन ही मन खुश होता रहता है और एलाइजा वहां से चली जाती है। तो फ्रेंड्स, हिगिंस इस प्ले के एंड में एकदम अकेला रह जाता है। तो हम बात करते हैं कि ये Greek mythology Pygmalion से कैसे रिलेटेड है। जो Greek mythology में Pygmalion है वो एक मूर्तिकारक था, वो एक मूर्ति बनाया जिसका नाम उसने दिया गलेटिया, और फिर वो मूर्ति एक एक्चुअल वुमन में कन्वर्ट हो गई। तो उसी तरह इस प्ले में जो Pygmalion है वो है मिस्टर हेनरी और जो गलेटिया है वो है एलाइजा डूलिटल। तो जैसे उसने उस मूर्ति को, एक सुंदर मूर्ति को एक एक्चुअल वुमेन में कन्वर्ट किया, उसी तरीके से इस एलाइजा को भी एक फूल बेचने वाली लड़की से एक नोबल लेडी में कन्वर्ट किया, एक नोबल लेडी बना दिया। तो इस तरीके से ये कहानी मिथोलॉजी से मैच करती है। लेकिन बस डिफरेंस ये है कि मिथोलॉजी में जो था दोनों शादी कर लिए, एक साथ रहने लगे, पर वही चीज इसमें।